हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों मेरी बात मत मानिए, सीरियल के मेकर्स की बात मत मानिए, लेकिन अनुपमा की बात तो अब आपको माननी ही पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, सीरियल ghumhaikisikeypyarmain के लास्ट एपिसोड के लास्ट प्रीकैप में जो सरप्राइज लोगों को मिला उसने सभी को हिला कर रख दिया है, क्योंकि यहाँ पर अनुपमा जो है सीरियल ghumhaikisikeypyarmain की प्रीकैप में हमें नजर आती है एंड बताते हुए नजर आती है कि किस तरीके से सई और विराट की स्टोरी अब आगे बढ़ने वाली है। हालांकि दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जहां पर अभी तक उन्होंने प्री कैप नहीं देखा होगा, क्योंकि हॉटस्टार पर एपिसोड सात दिन आगे चलते हैं एंड इसके लिए सब्सक्रिप्शन वगैरह काफ़ी कुछ होना पड़ता है एंड उसके बाद जो है आपको ये सात दिन पहले एपिसोड और प्री कैप देखने को मिला होगा। वेल, दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि इस प्री कैप में क्या हुआ है, ताकि जिन लोगों ने नहीं देखा है उनको भी पता चल जाए एंड उसके बाद इस बड़े सरप्राइज के बारे में बात करेंगे। दोस्तों सबसे पहले तो इस प्री कैप में हमें वही सीन दिखाया जाता है जो इतने दिन से आप देख रहे हैं, जहां पर सई और विराट एक दूसरे से लहंगे और कुर्ते को लेकर, शेरवानी को लेकर बहुत सारी बातें कर रहे हैं। दोनों ही एक प्लानिंग के लेकर दो टूटे दिलों को मिलाने के लिए एक साथ हो जाते हैं, एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं। यहाँ पर सई और विराट एक दूसरे के साथ एक मिशन में शामिल होते हुए सीधी बात हमें नजर आ रहे हैं। एंड इसके बाद अनुपमा कहते हुए हमें नजर आती है प्रीकैप के अंदर कि यहाँ पर दो टूटे दिलों को मिलाने के लिए क्या सई और विराट भी अब एक दूसरे के करीब आने वाले हैं, आ जाएंगे। यहाँ पर अनुपमा जो है सीरियल की स्टोरी पर पूरी तरीके से एक मोहर लगाते हुए नजर आई है कि यहाँ पर सई और विराट की स्टोरी अब जल्द ही लव स्टोरी बनकर लव कन्फेशन की ओर जाने वाली है। यानी कि ऑल ओवर कहें दोस्तों तो यहाँ पर स्टोरी लाइन अब सई और विराट के लव के साथ साथ शिवानी और राजीव की लव स्टोरी पर भी चलने वाली है। यानी कि शिवानी और राजीव की कहानी तो सीरियल में सिर्फ और सिर्फ एक कहानी है, लेकिन इसका मकसद पूरी तरीके से सई और विराट को एक करना है। यानी कि दोस्तों जो विराट अब तक राजीव के इतना खिलाफ है, आने वाले एपिसोड्स में शिवानी के ही राजीव को देख के कितनी वो राजीव को प्यार करती है, आज भी राजीव को लेकर कितनी केयर वो करती है, इन सब चीजों को लेकर विराट का दिल भी पूरी तरीके से बदल जाने वाला है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल जो लोगों के मन में आ रहा है, ये सवाल अब तक काफी सारे दो तीन लोग मेरे साथ instagram पर शेयर कर चुके हैं इस सवाल को, और वो पूछ रहे हैं कि क्या अनुपमा हमें सीरियल के अंदर भी नजर आएगी, क्या ये रिश्ता क्या कहलाता है जैसा ही कोई सीन हमें देखने को मिल सकता है जहां अनुपमा जो है सीरियल के साथ कोलैबोरेशन करते हुए नजर आ सके। तो यहां पर दोस्तों मैं बता देता हूं कि आपने हाल ही में अनुपमा के कई सारे प्रोमोज देखे होंगे, जहां पर अनुपमा की शादी को लेकर भवानी काकू से लेकर सई से लेकर इमली से लेकर पंड्या स्टोर की दादी मां तक सब लोग जो हैं पूरी तरीके से अनुपमा की शादी पर चर्चा कर रहे हैं। यानी कि दोस्तों स्टार प्लस के सारे सीरियल फिलहाल जो है बहुत ही अच्छी तरीके से टीम वर्क कर कर एक दूसरे को प्रमोट करने का काम कर रहे हैं। एंड अनुपमा जैसे सीरियल को प्रमोट करना भला कौन नहीं चाहेगा, क्योंकि सभी को मालूम है कि टीआरपी का सरताज अनुपमा फिलहाल बन रखा है। क्योंकि जब अनुपमा की प्रमोट करने की बारी आएगी तो हर एक सीरियल को जो है अच्छी खासी टीआरपी मिलने वाली है। और सीरियल गुम है किसी के साथ में भी ऐसा ही हुआ है, क्योंकि यहाँ पर अनुपमा ने अपना फर्ज निभाया है, कोलैबोरेशन का एंड इस पार्टनरशिप का, और उन्होंने जो है यहाँ पर सीरियल गुम है किसी के प्यार में को प्रमोट करते हुए नजर वो आई हैं। एंड यहाँ पर वो सीरियल के अंदर आपको नजर नहीं आएंगी जहां तक बताया जा रहा है। उन्होंने केवल और केवल एक Promo ही शूट किया है अब तक सीरियल से जुड़ा, वो भी बहुत छोटा सा है जिसमें कुछ ज़्यादा कुछ खास है नहीं, बस कुछ लाइनें में बोलती हुई नजर आई है। पर यहाँ पर ये कुछ लाइनें जो हैं वो इतना बड़ा इंपैक्ट सीरियल में लेकर आई है कि लोगों को आने वाले एपिसोड की स्टोरी लाइन जो है अब वो पूरी तरीके से पता चल गई। एंड जो लोग सीरियल को देखना छोड़ चुके थे, जो लोग बोल रहे थे कि लव कन्फेशन तो होता नहीं है, सई और विराट की लड़ाइयाँ चलती रहती है, वो लोग भी फिर से सीरियल कनेक्टेड डेफिनेटली अब सीरियल से हो जाने वाले हैं, क्योंकि सीरियल के मेकर्स भले ही आपको सून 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 करके वेरी सून तक पहुंचा चुके हो, आपको सीरियल के कन्फेशन नहीं दिखा रहे हो। मैं आपको कितनी बार अपडेट दे चुका हूं, लेकिन सीरियल के मेकर्स स्टोरी को आगे बढ़ा देते हैं तो अपडेट भी गलत हो जाती है। लेकिन इस बार अनुपमा के शब्द पे तो शक किया जाना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। यानी कि दोस्तों यहाँ पर एक चीज तो क्लियर करते हुए अब हमें सीरियल के मेकर्स और अनुपमा यानी कि रूपाली गांगुली करते हुए नजर आ रही है क्लियर कि यहां पर सई और विराट की स्टोरी अब चल पड़ी है, ट्रैक पर आ चुकी है एंड जल्द ही लव कन्फेशन होगा। वेल, दोस्तों यहाँ पर I think अनुपमा यानी कि रूपाली गांगुली का शेड्यूल इतना बिजी रहता है कि उन्हें सीरियल देखने का वक्त तो बिल्कुल नहीं मिलता होगा, और उन्हें शायद ये बात भी नहीं पता है कि सीरियल गुम है किसी के प्यार में की स्टोरी बिल्कुल धीरे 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 आगे बढ़ती है और यहाँ पर उनके कई शब्द, उनकी कई वाणी जो है वो कितना लेट सीरियल में आती है, ये देखना भी सबसे बड़ा सवाल है। अब दोस्तों यहाँ पर बात रही राजीव के किरदार की कि विराट ने इतना बड़ा गुस्सा दिखाया है, उसे जेल में भेज दिया है, जहां पर एक तरफ तो विराट जो है रिश्तों को, फर्ज को बोल बोल कर बोल बोल कर बड़े बड़े क्रिमिनल्स को, बड़े बड़े आतंकवादियों को छोड़ देता है। यहाँ पर विराट जो है अपनी शिवानी बुआ रिश्तों के लिए जो है अब पूरी तरीके से राजीव को जेल में डाल चुका है एक ही बार के, यानी कि इतने पुराने केस के अंदर जो कि कभी का रफा दफा हो चुका था, लेकिन अपने पावर का मिस यूज करते हुए विराट नजर आता है एंड शिवानी बुआ के कारण वो जो है उसे जेल भेज देता है। वेल यहाँ पर विराट गलत भी पूरी तरीके से नहीं है, क्योंकि शिवानी बुआ ने बहुत गलत कदम उठा लिया था वहां पर उस समय पर, एंड गलती प्रॉपर शिवानी बुआ की भी यहाँ पर है, क्योंकि कोई कुछ भी क्यों ना करे, शिवानी बुआ ने जैसा कदम उठाया वो बिल्कुल कभी किसी को नहीं उठाना चाहिए, क्योंकि ये अपने आप को धोखा देने जैसा है एंड अपनी फैमिली के बारे में तो जरूर सोचना ही सोचना चाहिए। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर हमें भी ये बात समझनी होगी, क्योंकि सीरियल गुम है किसी के प्यार में बहुत सारे लोग हैं जो मेरे से कई बार पूछते हैं कि भाई आप सीरियल की अपडेट देते हो, लेकिन ये सीरियल मैसेज क्या देता है। तो मैं हर बार उनको कहता हूं कि सीरियल जरूरी नहीं कि हर कोई सीरियल मैसेज दे, कुछ चीजें एंटरटेनमेंट के लिए होती है, लेकिन सीरियल के अंदर जो सीन हमें दिखाया गया है वो केवल और केवल नेगेटिव ही नहीं, हमें बहुत बड़ा मैसेज भी देता है कि लाइफ हमेशा बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। शिवानी बुआ उस टाइम के बाद बच गई एंड उसके बाद भी उनके लाइफ में काफी बड़े ट्विस्ट आए एंड वो आज भी खुश हैं, हालांकि इस ट्रैक में उन्हें थोड़ा सा दुखी दिखाया गया है। तो ऐसे में दोस्तों अगर मैसेज के तौर पर देखें तो भी आप सीरियल को फिलहाल देख सकते हैं, सीरियल के अंदर कुछ ऐसी स्टोरी लाइन ऐड की गई है। वेल दोस्तों आप मुझे बताइए कि आप आने वाले एपिसोड के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, क्योंकि यहाँ पर शिवानी जो है पूरी तरीके से इतना ज़्यादा केयर करने वाली है राजीव की कि विराट को खुद ब खुद राजीव को जेल से बाहर निकालना होगा एंड उसके बाद राजीव को फिर से शिवानी से मिलाने के लिए विराट खुद पहल करने वाला है। तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आप कितने ज़्यादा एक्साइटेड है एंड अनुपमा वाला प्रोमो के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं ये भी बताइएगा। एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट आपको लगातार पहुंचाता रहता हूं। दोस्तों मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you.